You people are doing fine. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आपका जो CSIR का एग्जाम है वो कल जो है टू शिफ्ट में लिया जाएगा। तो आपका जो है टू शिफ्ट में CSIR का एग्जाम है, एक तो आपका मॉर्निंग शिफ्ट हो गया, एक आपका इवनिंग शिफ्ट हो गया। तो टू शिफ्ट में आपका जो एग्जाम है तो वो CSIR जो है कंडक्ट करा रहा है। तो आई होप आपने अपनी जो प्रिपरेशन है पूरी कंप्लीट कर ली होगी। आपने अपने जितने टॉपिक्स हैं CSIR के वो सारे आपने जो टॉपिक्स और जो यूनिट्स है वो आपने कवर कर लिए होंगे। साथ ही साथ जो है आपने जो है अपना जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के पेपर्स हैं उन्हें भी आपने सॉल्व कर लिया होगा। तो स्टूडेंट, आज मैं आपका डिस्कस करूंगा अपना एक्सपीरियंस कि मैंने वन डे बिफोर क्या किया था जिससे कि आपको कुछ फ़ायदा हो सके। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आई होप आपने अपना सिलेबस और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स वो आपने सॉल्व कर लिए होंगे। अब आपको करना क्या है कि देखिए, जैसा जो एग्जाम है CSIR का वो कल है टू शिफ्ट में, मॉर्निंग और इवनिंग शिफ्ट में। तो अब आपको करना क्या है, अगर आपको लग रहा है कि आपका कुछ टॉपिक जो है बचा रह गया है या आप जो है सब टॉपिक या टॉपिक आपने अभी तक नहीं पढ़ा है और आप चाहते हैं कि उसे पढ़ना है, तो आप क्या करिए, अगर आपको पढ़ना है वो टॉपिक को तो आप सिक्स पी एम, तो टुडे आप सिक्स पी एम तक उस टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं या रिवाइज करना चाहते हैं तो रिवाइज कर लिए। अब सिक्स पी एम के बाद जो है आप अपना जितने भी बुक्स हैं या जो भी आपने अपना रिवीजन करने के लिए यूज़ कर रहे हैं उन सब आपको आप पूरी तरह से क्लोज कर दीजिए, ठीक है। तो सिक्स पी एम तक अगर आपको कुछ पढ़ना है या रिवीजन करना है तो रिवीजन कर लीजिए और उसके बाद आप जो है अपनी जितनी भी बुक्स हैं या नोट्स हैं सबको पूरा क्लोज करके पैक कर दीजिए। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि देखिए, एक वन डे बिफोर आपको अपने ब्रेन को रिलैक्स करना चाहिए, ठीक है। अब आप बिल्कुल काम लीजिए, बिल्कुल आपको कोई टेंशन मत लीजिए, कोई स्ट्रेस ना लीजिए और अपना जो ब्रेन है उसे पूरी तरह से रिलैक्स कर दीजिए। इससे ये होगा क्या कि अगर आपका एग्जाम कल है तो आपका जो ब्रेन है वो पूरा रिलैक्स रहेगा और उसमें आपको कोई भी स्ट्रेस नहीं लेना है, ठीक है। तो अपने ब्रेन को रिलैक्स करिए, बी काम, ठीक है। और आप अपने ब्रेन को पूरी तरह से आप रिलैक्स कर दीजिए ताकि आपका जो ब्रेन है जब आप मॉर्निंग में उठें और एग्जाम देने जाएं तो आपका ब्रेन जो है वो फुल्ली फंक्शनल रहे और उससे बिल्कुल फ्रेश आपका ब्रेन रहे, जिससे आप जो है अपना जो एग्जाम है उस पर टोटली फोकस कर सके। तो मैं आपको ये tips दूंगा कि आप अपना जो भी सिलेबस अगर आप उसे जो है रिवाइज़ करना चाहते हैं या अगर आप कोई टॉपिक पढ़ना चाहते हैं तो आप उसे जो है सिक्स पी एम तक ही पढ़ें और उसके बाद अपना जितने भी नोट्स हैं या बुक्स है उसे पूरी तरह से आप जो है क्लोज कर दें और आप पूरा जो है रिलैक्स करें, अपने ब्रेन को पूरा रिलैक्स होने दें और कोई भी स्ट्रेस ना लें, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं कल के एग्जाम की। तो देखिए, कल का एग्जाम है वो दोनों मीटिंग में है, मॉर्निंग मीटिंग में भी और इवनिंग मीटिंग, मीटिंग में भी। तो कुछ बच्चों का एग्जाम है वो मॉर्निंग मीटिंग में रखा गया है और कुछ बच्चों का जो एग्जाम है वो इवनिंग शिफ्ट में रखा गया है। ये इसलिए रखा गया है क्योंकि कोविड नाइन्टीन जो कि पेंडेमिक ऑलरेडी अभी चल रहा है और इसके जो केसेस हैं, जैसे एग्जांपल कर लें तो दिल्ली में जो है इसका सेकंड वेव फिर से स्टार्ट हो रहा है, तो फिर से जो केसेस है वो कंटिन्यू इंक्रीज होने लगे हैं दिल्ली में अगर हम बात करें।
तो इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए CSIR ने जो है अपना जो एग्जाम वो टू शिफ्ट में रखा है, एक मॉर्निंग शिफ्ट में और एक इवनिंग शिफ्ट में। तो अब आपको करना क्या है, आप अपना जो ब्रेन है पूरी तरह से रिलैक्स कीजिए और आपको सबसे इंपॉर्टेंट, आपको कोई भी स्ट्रेस नहीं लेना है। क्यों? ठीक है, तो अगर आप स्ट्रेस लेंगे, टेंशन लेंगे तो आपका जो ब्रेन है वो फुल्ली फंक्शनल नहीं रहेगा और आप जो है पूरी तरह से फोकस नहीं कर पाएंगे अपने एग्जाम पैटर्न पे, एग्जाम पे। ठीक है, तो देखिए अब आपको करना क्या है, आप जब आप जो है मॉर्निंग में एग्जाम देने जाएंगे या इवनिंग में एग्जाम देने जाएंगे तो सबसे पहले अपने ब्रेन को रिलैक्स करिए, बी काम, और जो भी इंस्ट्रक्शन दिए रखे हैं बुकलेट में, और अगर ओ एम आर सीट में जो भी इंस्ट्रक्शन आपको फिल दिए रखे हैं और जो भी आपको जो है फॉर्म फिलअप करना, लाइक जो भी आपका O M R sheet fill up करनी, जैसे कि उसमें अगर आपका रोल नंबर फिलअप करना या बुकलेट कोड, ये सब चीज़ें या एड्रेस जो है उसे अच्छे से बी काम होके जो है उसे अच्छे से जो है फिलअप करिए according to the instruction. Okay, आप ये सबको आप जो है अच्छे से फिलअप करिए अपना ओ एम आर सीट को, और जो इंस्ट्रक्शन है उसे अच्छे से रीड करिए। ठीक है, ये सब करने के बाद क्या करिए, जब आप क्वेश्चन पेपर आपको ओपन करने के लिए बोला जाएगा तब उसमें सबसे पहले जो है आप अच्छे से क्वेश्चन पेपर को देखिए। ठीक है, अच्छे से जज करिए कि आप जो है कौन कौन से क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने जा रहे हैं, कौन से क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करने जा रहे हैं और कौन से क्वेश्चन को जो है वो लीव करने जा रहे हैं। ठीक है, तो इसके लिए आप सबसे पहले सी पोर्शन देखिए, क्योंकि सी पोर्शन जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है और मोस्टली अगर आपको अच्छी रैंक चाहिए तो सी पोर्शन आपको जो है पूरा करना पड़ेगा। तो आउट ऑफ 75 क्वेश्चन आप 25 क्वेश्चन ऐसे चूज़ करिए जिसमें आप बिल्कुल श्योर हो कि मैं ये क्वेश्चन अगर करूंगा तो इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी और मैं इन क्वेश्चंस को इजीली जो है वो सॉल्व कर सकता हूं। तो सबसे पहले आप फोकस करिए सी पार्ट पे। ठीक है, तो आउट ऑफ थ्री आवर आप जो है 90 टू 100 मिनट जो है वो अपना जो आप यूज़ कर सकते हैं वो सी पार्ट पे यूज़ कर सकते हैं। सी पार्ट पे स्पेंड करिए और कोशिश करिए कि आप जो है कोई भी निगेटिव मार्किंग ना करिए। ठीक है, ये एक मेन इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है, कोई भी आप निगेटिव मार्किंग करने की कोशिश ना करिए। अगर आपको क्वेश्चन नहीं आता है तो आप क्वेश्चंस को मत करिए, टच करिए, या अगर आप 90% श्योर हैं कि ये क्वेश्चंस को मैं अगर करूंगा तो वो सही होगा, तब जाके ही आप उन क्वेश्चंस को सॉल्व करिए। ठीक है, उसके बाद आप जो अपना टाइम है वो बी पार्ट में दीजिए। ठीक है, बी पार्ट में अपना जो बचा हुआ टाइम है वो दीजिए और सबसे लास्ट में आप जो है ए पार्ट करने की कोशिश करिए, क्योंकि अगर अगर आपको CSIR सिर्फ क्रैक करना है तो अगर आपने सेक्शन बी और सेक्शन सी कर लिया तब भी आप जो है CSIR को इजीली क्रैक कर सकते हैं। लेकिन अगर आप जो है अच्छी रैंक लेना चाहते हैं या आप टॉप 50 में आना चाहते हैं तो आपको जो है जनरल एप्टीट्यूड का जो ए पार्ट है जिसमें आपको 15 क्वेश्चंस करने होते हैं, वो भी जो क्वेश्चन है वो आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। ठीक है, तो मैं कहूँगा आप मोस्टली अपना टाइम दीजिए 90 मिनट्स मिनिमम, 90 टू 100 मिनट जो है आप अपना सी पार्ट में दीजिए, उसके बाद पी पार्ट में दीजिए और सबसे एंड में आप जो है ए पार्ट को स्टार्ट करिए। ठीक है, लेकिन इसके लिए आप जो है अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो मेंटेन रखिए, कॉन्फिडेंस रहिए कि मैं जो हूँ अपना जो CSIR का एग्ज़ाम है वो ईजिली क्रैक कर लूँगा या कर लूँगी, ठीक है। तो आप जो है अपने ब्रेन को पूरा रिलैक्स करिए, ठीक। ये एक इंपॉर्टेंट की है कि अगर आपने अपना ब्रेन पूरा रिलैक्स कर लिया वन डे बिफोर, तो आप जो है जब एग्जाम देने जाएंगे तो आपका जो ब्रेन है वो पूरा फ्रेश रहेगा, ठीक है, पूरा फ्रेश ब्रेन आपका रहेगा और जो है आप जो है इजीली जो क्वेश्चंस हैं उसे इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो आराम से रहिए, बी काम, कोई टेंशन मत लीजिए और जो है अपने ब्रेन को फुल्ली रिलैक्स करिए, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे एग्जाम करना है और कैसे एग्जाम पेपर को लिखना है। तो I am wishing you all the CSIR aspirant a very all the best, ठीक है। अपना एग्जाम अच्छे से क्रैक करिए, all the best to all of you कल के एग्जाम के लिए, और जाइए और एग्जाम को क्रैक कर दीजिए। चलते हैं, चलिए फिर मिलते हैं हमारे अगले video में। Till then take care, bye bye and all the very best to all the CSIR UGC aspirant. Thank you.